HFCL में एक्चुअली बहुत बड़ी खबर है और मैं इस न्यूज़ से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि HFCL मेरा सिलेक्शन है स्टॉक का, मैं उसमें इन्वेस्टेड हूँ और सिर्फ मैं ही नहीं, मेरे साथ बहुत सारे इन्वेस्टर्स और भी इन्वेस्टेड हैं इसके अंदर। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से लेकर के ट्वेंटी फोर रुपीज़ से लेकर के थर्टी, थर्टी फाइव तक की रेंज में बहुत सारे इन्वेस्टर्स इसके अंदर इन्वेस्टेड हैं, जो लोग भी मेरे पोर्टफोलियो के साथ कनेक्टेड थे उस समय जब मैंने HFCL में पहली बार investment की थी। मेरे HFCL के investment का प्रूफ ये रहा आपकी स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं कि इसमें मेरी जो एवरेज investing प्राइस है वो करीब थर्टी रुपीज़ के आसपास है। डिस्कशन को आगे शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि मुझे पूरा यकीन है कि आज की इस वीडियो में आपको बहुत मज़ा आने वाला है और Raghav's Value Investing से जुड़ के आप बहुत मुनाफा कमा सकते हैं। तो आपसे तीन रिक्वेस्ट हैं। सबसे पहली, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशंस ऑन करिए ताकि सारी अपडेट सबसे पहले आपको मिले। आप चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो एक बार प्लीज़ जाके वीडियो सेक्शन में देखिए कि चैनल पे किस किस तरह के वीडियोज़ रिलीज़ हुए हैं और उनसे कितना मुनाफा इन्वेस्टर्स ने कमाया है। दूसरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि हम कोई भी वीडियो आपके पास लाने से पहले बहुत मेहनत करते हैं, मैं और मेरी टीम, तो आपका एक छोटा सा लाइक हमारे एनकरेजमेंट को इतना ज़्यादा बढ़ा देता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अगर बाद में आपको पसंद आए तो बेशक डिसलाइक कर दीजिएगा। और तीसरी रिक्वेस्ट, आप HFCL के बारे में या स्मॉल कैप investing के बारे में, multibagger stocks के बारे में या stockmarket से रिलेटेड किसी भी बारे में एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए। आप जो भी कमेंट्स देते हैं उससे मुझे, मेरी टीम को और मेरे इन्वेस्टर्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। नमस्कार, मैं राघव कुमार आपका बहुत स्वागत करता हूं Raghav's Value Investing में। और आज HFCL की जिस न्यूज़ के बारे में हम बात करेंगे, जहाँ तक मैं समझता हूँ आप में से बहुत लोगों को उसके बारे में पता भी होगा, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि जब हम किसी स्टॉक में इन्वेस्टेड होते हैं और उसमें कोई बहुत अच्छी खबर आती है तो बार-बार उस न्यूज़ को सुनने का मन करता है, बार-बार उस न्यूज़ को एनालाइज करने का मन करता है और इंतज़ार रहता है कि कब इस खबर का असली असर हमें स्टॉक प्राइस में दिखाई देगा और कब यहाँ से स्टॉक की प्राइस रॉकेट करेगी। HFCL already three times से ज़्यादा मल्टीप्लाई हो चुका है मेरी परचेज प्राइस से। मैं इसको कोई ऑफिशियल रिकमेंडेशन तो नहीं कह सकता, मैं सिर्फ HFCL की इस न्यूज़ के बारे में आज एनालिसिस करूंगा। HFCL की जो बिजनेस एनालिसिस मैंने पहले करी थी अपने वीडियोस में, वो वीडियोस के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। और यहाँ कार्ड में आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलेगा जिसमें मैंने अपने टॉप टेन इन्वेस्टमेंट्स पिछले एक साल के, जब मार्केट ने रैली ली है उस समय जो मेरे टॉप टेन इन्वेस्टमेंट्स थे, जो जिन्होंने मुझे सबसे ज़्यादा रिटर्न्स दिए, ट्वेंटी टाइम्स तक का रिटर्न जिन स्टॉक्स ने मुझे दिया है, उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था। इस कार्ड में जो लिंक है उस वीडियो को ज़रूर देखिए, उससे आपको भी स्मॉल कैप investing के ऊपर भरोसा होगा और आपको समझ में आएगा कि ये intradaytrading वगैरह की भाग दौड़ में कुछ नहीं रखा, असली पैसा, असली मुनाफा सारा का सारा स्मॉल कैप investing में है। अगर आप एक सीरियस लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और अभी तक आप लार्ज कैप्स में ही इन्वेस्ट करते रहते हैं और दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस परसेंट के प्रॉफिट पे काम करते हैं, और ख़ास तौर से अगर आप स्टॉप लॉस लगा के काम करते हैं, तो ये वीडियो जो कार्ड में है ये बिल्कुल आपके लिए बना हुआ है।
स्टॉप लॉस जैसा शब्द किसी भी इन्वेस्टर की डिक्शनरी में नहीं होना चाहिए। जहां आपने शुरुआती स्टॉप लॉस से करी, इसका मतलब है कि आप लॉस लेने के लिए पहले ही तैयार हैं। अब एज एन इन्वेस्टर मैं लॉस लेने के लिए कभी तैयार नहीं होता, मुझे कभी भी ज़रूरत महसूस नहीं होती किसी भी स्टॉक में लॉस लेने की। सिर्फ होल्डिंग पीरियड किसी भी स्टॉक में कम या ज़्यादा हो सकता है, दैट इज़ ऑल। अगर कंपनी का सिलेक्शन अच्छा है तो वो कंपनी आपके सारे टारगेट्स को अचीव करेगी, दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस गुना तो क्या पचास गुना सौ गुना भी मल्टीप्लाई करेगी। The only thing that is required is patience and right selection of stocks. तो अगर आप मेरे इस तरह के स्मॉल कैप पोर्टफोलियो के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं डायरेक्टली, ताकि जिस प्राइस पे मैं बाय कर रहा हूँ वो प्राइस आपको उसी समय पता चल जाए, तो इस व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज करिए, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से या किस किस तरीके से आप मेरे पोर्टफोलियो के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। और अगर आप मेरे पोर्टफोलियो के साथ डायरेक्टली कनेक्ट नहीं भी होना चाहते, कोई बात नहीं, यूट्यूब के इस चैनल को फॉलो करते रहिए, आपको बहुत सारे प्रॉफिटेबल आइडियाज़ यहाँ मिलेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लॉजिकल प्रॉफिटेबल आइडियाज़ डिस्कस करते हैं। कोई लगी चुपड़ी बातें नहीं होती, कोई चाशनी में डूबे हुए करेले नहीं होते यहाँ पे, यहाँ सिर्फ प्रैक्टिकल investing होती है। तो आइए अब चलते हैं हम HFCL की उस खबर पे। ये टेंथ दिसंबर को रिलीज़ हुई है ये लेटर, यानी कि ये आज ही रिलीज़ हुआ है। और इसमें कंपनी ने ये कहा है कि उन्होंने प्राइवेट प्लेसमेंट के द्वारा क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स को, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स होते हैं जो पहले से सिलेक्टेड होते हैं, ये इंस्टीट्यूशनल बायर्स होते हैं, ये नॉर्मल इंडिविजुअल्स नहीं होते, यानी कि रिटेल बायर्स नहीं होते। ये वो बायर्स होते हैं जैसे कि कोई ग्रुप है, कोई म्यूचुअल फंड है, इस तरह के बायर्स को क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स कहा जाता है, जो कि उस क्राइटेरिया को क्वालिफाई करते हैं। दूसरा प्राइवेट प्लेसमेंट क्या होता है? प्राइवेट प्लेसमेंट होता है कि पहले से ये बायर्स डिसाइडेड होते हैं। एक प्राइवेट प्लेसमेंट होता है, 50 से कम लोगों को जब कोई इशू दिया जाता है तो उसको प्राइवेट प्लेसमेंट बोलते हैं। इसमें इशू प्राइस जो रखी गई थी वो थी 68.75 पर equity share at a premium of 67.75, क्योंकि फेस वैल्यू जो शेयर की है वो एक रुपये है, तो इसलिए ये प्रीमियम कहलाएगा एक रुपये के ऊपर जितनी भी बात है। और इससे 600 करोड़ अप्रॉक्सीमेटली रेज करे हैं कंपनी ने, 600 करोड़ रुपए कंपनी ने रेज करे हैं। और ऑब्वियसली इन इस पैसे को अब कंपनी आगे अपने ऑपरेशंस में लगाएगी, यानी कि अपने बिजनेस में लगाएगी। ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल जो बायर्स को अलॉटमेंट करा गया है ये थे eight crore seventy two lakh seventy two thousand seven hundred and twenty seven equity shares. Total twenty one qualified institutional buyers इसके अंदर थे। तो जैसा कि मैंने कहा कि ये एक प्राइवेट प्लेसमेंट था। और अब जो कंपनी के टोटल इक्विटी शेयर्स हैं वो हैं hundred and thirty seven crore sixty five lakh eighty four thousand two hundred and twenty one. इनकी फेस वैल्यू वन रुपी है। अब चलते हैं, ये देखते हैं कि कौन से जो ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स थे, इसमें सबसे बड़े बायर्स कौन-कौन थे, यानी कि कौन से ऐसे बायर्स थे जिन्होंने पाँच परसेंट से ज़्यादा इस total eight crore seventy two lakh seventy two thousand seven hundred twenty seven shares में पाँच परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी परचेज करी। ये वो लिस्ट है HFCL ग्रुप की तरफ से जो रिलीज़ हुई है, जिन्होंने पाँच परसेंट से ज़्यादा equity shares offered in the issue को परचेज किया है या अलॉट हुए हैं। सबसे पहला नाम सुन के ही आपको मज़ा आ जाएगा, वो है Reliance Ventures Limited. Reliance Ventures Limited Reliance Industries Limited की एक सब्सिडरी है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने अब अपनी सब्सिडरी के थ्रू दो करोड़ बहत्तर हज़ार सात सौ सत्ताईस शेयर्स यानी कि twenty three percent of the shares offered purchase करे हैं। इससे रिलायंस की हिस्सेदारी कंपनी के अंदर काफ़ी हद तक मजबूत हो जाती है। अब रिलायंस इनसे सामान भी खरीदते हैं, यानी कि जो ऑप्टिकल फाइबर ये बनाते हैं फाइव जी में इस्तेमाल होने वाला, वो भी रिलायंस इनसे परचेज करते हैं। तो ये बहुत अच्छा एक बिजनेस मूव थी, मुझे ऐसा लगा कि रिलायंस एक तरफ तो इनसे मटेरियल भी परचेज करते हैं, इनका प्रोडक्ट परचेज करते हैं, दूसरी तरफ अपनी हिस्सेदारी भी बढ़ा रहे हैं। भाई रिलायंस को लगता होगा कि जब मैं इस कंपनी से सामान खरीद रहा हूँ तो ऑब्वियसली इस कंपनी को फ़ायदा होगा, कंपनी को फ़ायदा होगा, कंपनी की बैलेंस शीट इंप्रूव होगी, प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट इंप्रूव होंगे, तो कंपनी का शेयर बढ़ेगा, अर्निंग्स पर शेयर बढ़ेंगी, कंपनी की शेयर प्राइस बढ़ेगी, या कल को डिविडेंड मिलेंगे। डिविडेंड मिले या अर्निंग्स पर शेयर बढ़ने की वजह से शेयर प्राइस बढ़े, चाहे जो भी हो, क्यों ना मैं इस कंपनी में हिस्सेदारी खरीद लूँ, क्यों ना मैं इस कंपनी में छोटा सा एक पार्टनर ही बन जाऊँ, तो कंपनी से सामान भी लेता रहूँगा, जो पैसे कंपनी को दूंगा उसकी वजह से जो शेयर की कीमत बढ़ेगी तो मेरे शेयर की कीमत भी बढ़ेगी। I think it is an excellent well thought business move. Next आते हैं क्वांट म्यूचुअल फंड्स। तो क्वांट म्यूचुअल फंड्स में आप देख सकते हैं टोटल कई फंड्स के अंदर क्वांट म्यूचुअल फंड्स ने अपने अलग-अलग जो प्लान्स होंगे इनके म्यूचुअल फंड्स के, उसमें total twenty one percent of the shares offered, यानी कि ऑफर में जो शेयर्स थे एट करोड़ समथिंग जो हमने देखे, वो कंपनी ने परचेज किए हैं क्वांट म्यूचुअल फंड्स ने। उसके बाद जो नेक्स्ट बड़े बायर हैं जिन्होंने फाइव परसेंट से ज़्यादा हिस्सा खरीदा है of the shares offered, six point two six percent पे हैं B N P Paribas arbitrage fund. Then Elm Park fund limited जिन्होंने fourteen point three eight percent हिस्सा खरीदा है। सोसाइटी जनरल है जिन्होंने eight point three two percent हिस्सा खरीदा है। तो ऑब्वियसली खबर बहुत बड़ी है, सिक्स हंड्रेड करोड़ का यहाँ पे एक प्राइवेट प्लेसमेंट के द्वारा क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स से फंड रेज किया गया है। अब कोई भी इंस्टीट्यूशनल बायर ऐसे ही किसी कंपनी में हाथ नहीं डालेगा। इससे कई बातें साबित होती हैं, कई बातें आगे का रास्ता साफ होता है। सबसे पहली बात तो कि the company had no problems in raising six hundred crore from qualified institutional buyers. इसका मतलब है कि जो बड़े बायर्स हैं, जो बड़े फंड हाउसेज हैं, उनका पूरा कॉन्फिडेंस इस समय कंपनी के अंदर है। अगर बड़े फंड्स का कॉन्फिडेंस अंदर है कंपनी में, तो मेरा आपका कॉन्फिडेंस क्यों ना हो। मैं तो पहले से ही इसके अंदर इन्वेस्टेड हूँ, जैसा कि मैंने प्रूफ दिखाया, और मैं अपना एक भी शेयर आगे बेचने नहीं वाला हूँ। अब मेरे अब दिमाग में कोई भी टारगेट HFCL का नहीं है। HFCL जैसी कंपनीज जो इस समय बहुत ही रैपिड ग्रोथ ले रही हैं, एक बहुत ही रैपिड ग्रोथ फेज में आने के लिए तैयार हैं, मैं नहीं समझता कि कोई भी टारगेट इन कंपनीज का होना चाहिए। इन कंपनीज को सिर्फ काम करने देना चाहिए, पाँच साल तक आंख बंद करके सिर्फ इन शेयर्स को होल्ड करना चाहिए। जहाँ तक मैं समझता हूँ, अगले एक साल के अंदर शेयर प्राइस प्रेजेंट लेवल से कम से कम two to three times multiply हो जानी चाहिए। बट ये मेरा अपना मानना है, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। This is just sharing of thought from an investor to another investor. मेरी जितनी भी HFCL पर रिसर्च है या किसी और स्टॉक पर रिसर्च है वो बुकिश नहीं होती, वो प्रैक्टिकल होती है, क्योंकि मैं एक्चुअली मैं उसमें पैसा डाल के इन्वेस्ट करता हूँ। तो ये मेरा अपना मानना है कि ठीक है, मैंने तो तीस रुपये के हिसाब से इन्वेस्ट करा था और अब ये शेयर नब्बे रुपये को भी पार कर चुका है, बट अगले एक साल में यानी कि इन द नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स, अगले दिसंबर तक, दिसंबर 2022 तक कम से कम टू टू थ्री टाइम्स यहाँ से इसकी प्राइस मल्टीप्लाई करेगी। फाइनल टारगेट इसका क्या होगा, जैसा कि मैंने कहा कोई फाइनल टारगेट नहीं है। हो सकता है ये शेयर पाँच सौ रुपये हो जाए, हो सकता है हज़ार हो जाए, हो सकता है दो सौ रुपये पे रुक जाए, तीन सौ रुपये रुक जाए, बट फ्यूचर में क्या होगा वो फ्यूचर में पता चलेगा। इसलिए कम से कम पाँच साल हमें इन शेयर्स को होल्ड करना चाहिए बिना एक भी शेयर को बेचे, ऐसा मेरा अपना मानना है। और यही मैं करने वाला हूँ कि मैं पाँच साल तक HFCL का कोई भी शेयर नहीं बेचूंगा, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि the share price is going to skyrocket from here. एक अनचार्टेड टेरिटरी में इस समय HFCL as a company जा चुकी है, अनप्रेसिडेंटेड सारी की सारी अब इसके अंदर ये खबरें हैं। तो मेरे ख्याल से we should hold HFCL for the very long term for great profits. ये तो बात थी HFCL की, लेकिन अगर आप मेरे पोर्टफोलियो के मल्टी बैगर ग्रोथ स्टॉक्स के साथ, जैसे कि मैंने पहले कहा था, डायरेक्टली कनेक्ट होना चाहते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे इस पे मुझे मैसेज करिए, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आप मेरे पोर्टफोलियो के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। मैं कई तरीके से आपको अपने पोर्टफोलियो के साथ कनेक्ट कर सकता हूं। अगर आप मेरे पोर्टफोलियो के साथ डायरेक्टली व्हाट्सएप पर कनेक्ट नहीं भी होना चाहते, कोई बात नहीं, आप चैनल को फॉलो करते रहिए। यहाँ हम हर वीडियो में सिर्फ और सिर्फ मुनाफे की बातें डिस्कस करते हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप चैनल के साथ कनेक्टेड रहिए और मैं स्टॉप लॉस जैसे शब्द और नुकसान आपकी investing जर्नी से पूरी तरह उखाड़ के फेंक दूंगा। साथ ही लॉग इन करिए W W W dot Raghav's value investing dot com पर और ज्वाइन करिए कंप्लीट stockmarket course, ताकि आप पूरी क्लैरिटी के साथ stockmarket में अपने investment के साथ आगे चल सकें। और अब तक वीडियो को तो आपने लाइक कर ही दिया होगा, डबल लाइक का ऑप्शन नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद।